हाल ही में एक बहुत ही अच्छी डेवलपमेंट हुई है। ISRO ने तैयार कर लिया है radar for joint earth observation satellite mission with NASA. इसका मतलब क्या हुआ? ISRO और NASA मिलकर 2023 में एक satellite लॉन्च करेंगे। ये है एक Earth observation satellite. इस satellite में कुछ कंपोनेंट बनाएगा ISRO, कुछ बनाएगा NASA, और उसके बाद इस satellite को लॉन्च करेगा ISRO. वैसे ये मिशन इनिशियली प्लान किया जा रहा था कि 2022 में लॉन्च हो जाएगा, मगर अब पेंडेमिक की वजह से ISRO के चीफ ने हाल ही में ये कहा है कि मोस्ट प्रॉब्ली इस मिशन को लॉन्च किया जाएगा जनवरी 2023 में। और इस मिशन का नाम क्या है? मिशन का नाम है NISAR. NISAR की फुल फॉर्म है NASA ISRO synthetic aperture radar. अच्छा, अब ये Synthetic Aperture Radar होता क्या है? देखो, सिंपली एक रेडार होता है। रेडार काम क्या करता है? रेडार से आप शूट करते हो, आप फेंकते हो वेव्स को, फिर वेव्स आपकी तरफ वापस आती है और उन वेव से आप पता करते हो कि बेसिकली आपके सामने क्या है। अगर आप मान लो कोई चीज़ आपके सामने है मगर आपकी जो आंखें हैं वो उसको देख नहीं सकती, तो आप वहां पर फेंकोगे वेव्स और वेव जो टकरा के वापस आएगी उससे आप अनुमान लगाओगे कि आपके सामने क्या है। और ये मिशन बाय the way बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये होगा दुनिया का most expensive earth observation satellite mission. जी हाँ, इससे पहले इस वैल्यू की Earth observation satellite हमने कभी लॉन्च करी नहीं है। हो सकता है कि काफ़ी लंबे समय तक लॉन्च भी ना करे। टोटल कॉस्ट है इस पूरे मिशन की 1.5 बिलियन डॉलर्स, रफली आप कह सकते हैं 12,000 करोड़ रुपए। Now first of all जो NISAR मिशन है, NASA ISRO का मिशन, NASA डॉट गव की वेबसाइट है और यहाँ पे उन्होंने बता रखा है इस पूरे मिशन के बारे में। नाउ यहाँ पे आप देखोगे इन्होंने एक एनिमेशन से दिखा रखा है कि किस तरीके से ISRO इसको लॉन्च करेगा। बेसिक एक सिंपल लॉन्च होगा, जी एस एल वी का यहाँ पे हम यूज़ करेंगे और यहाँ पे आप देख पाएंगे it is quite interesting. आप देखो NASA की वेबसाइट पे कैसे ISRO का लोगो लगा है, भारत का झंडा है और एक इंडियन रॉकेट। ट्रूली रिमार्केबल। एक, एक ज़माना था जब यूएस ने पूरी कोशिश करी थी कि इंडिया ऐसे रॉकेट्स डेवलप ना कर पाए, मगर आज के समय आप देखिए कितने चेंजेस आ चुके हैं। तो इस तरीके से ये लॉन्च किया जाएगा और यहाँ पे जो ये NISAR satellite है इसको रिलीज़ किया जाएगा लो अर्थ ऑर्बिट में, ठीक है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और फिर जो ये NISAR satellite है धरती का ऑब्जर्वेशन करेगी, ये धरती की जो इमेजेस है, धरती का जो डेटा है ये इकट्ठा करेगी। अब सुनने में इतना ग्लैमरस नहीं लग रहा कि ओके इमेजेस इकट्ठी करनी है, Earth observation satellite तो ऑलरेडी बहुत सारी है, NISAR में खास क्या है? NISAR में खास ये है कि पहली बार हम यहाँ पे दो बैंड के रेडार यूज़ करेंगे, एस बैंड और एल बैंड। इससे हमको ट्रूली एक बहुत ही ज़्यादा इन डेप्थ जानकारी मिलेगी धरती की, धरती के सरफेस की, कहाँ पे भूकंप आ सकता है, कहाँ पे वॉल्केनो का विस्फोट हो सकता है। और पहली बार ह्यूमन हिस्ट्री में हम लोग इन डेप्थ तरीके से समझ पाएंगे अर्थ के सरफेस को। अच्छा, अब ये एल बैंड और एस बैंड रेडार, इसका क्या मतलब, इसमें डिफरेंस क्या है? देखो यहाँ पे आपको समझना होगा, ये पहली बात तो हिस्टोरिक है अपने आप में। NISAR इतिहास में पहली satellite होगी जहाँ पर दोनों बैंड आपको मिलेंगे और NASA यहाँ पर प्रोवाइड करेगा एल बैंड और ISRO प्रोवाइड करेगा एस बैंड। एल बैंड और एस बैंड का फ़ायदा ये है कि ये दोनों जो रेडार्स होते हैं बहुत ही आसानी से बादलों के थ्रू, हार्श क्लाइमेट के थ्रू। मान लो कहीं पर बहुत ज़्यादा बादल है, वहाँ पे एनवायरनमेंट बहुत टफ है, वहाँ पर भी अगर प्रॉपर इमेजेस आपको लेनी है धरती के सरफेस की, वो आप एक्वायर कर पाओगे। और यहाँ पे आप देख पाओगे NASA के ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स हैं अबाउट द NISAR प्रोजेक्ट। ये यहाँ पर कह रहे हैं कि NISAR will measure surface deformation, धरती का सरफेस किस तरीके से बदलता है, यहाँ पे कितने चांसेस हैं भूकंप आने के, वॉल्केनिक इरप्शन के, लैंडस्लाइड के, हाइड्रोकार्बन और जियोथर्मल रिजर्वायर्स कहाँ पे है, ये भी हमको पता लगेगा। और इस टाइप की स्टडी हमने कभी भी धरती के इतिहास में करी नहीं है। और हो सकता है कि भविष्य में आने वाले 50-60 साल में NISAR मिशन की वजह से हम कई लाखों जानें भी बचा लें, क्योंकि NISAR से हमको ये पता लगेगा कि कहाँ पर सिटीज़ हमको बसानी है, कहाँ पर ह्यूमन सेटलमेंट्स होनी चाहिए, कहाँ पर नहीं होनी चाहिए। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मिशन है, ना सिर्फ यूएस इंडिया के लिए बल्कि मैं कहूँगा पूरी ह्यूमैनिटी के लिए। तो ये है अंत इस वीडियो का। Thank you for listening and as always God bless you all.